नमस्कार दोस्तों, Archana Rathod चैनल में आपका स्वागत है।
आज हम बनाने वाले हैं Jeera powder. किचन में हमें कई रेसिपीज़ में Jeera powder की आवश्यकता होती है और हम जो यूज़ करते हैं Jeera powder वो मार्केट से ख़रीदा हुआ होता है और उसके वजह से उसकी टेस्ट भी अच्छी नहीं होती और वो काफ़ी महंगा होता है। तो बहुत ही कम पैसे में हम ये Jeera powder बना के तैयार कर सकते हैं और इसको तैयार करने का तरीका भी बहुत ही आसान है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने जीरे को अच्छे से साफ़ करके लिया है। ये लगभग आधा कप जीरा है, यानी कि एक सौ पच्चीस ग्राम जीरा है। तो चलिए इसको भून लेते हैं। गैस के ऊपर मैंने एक कढ़ाई रख दी है और उसमें हम डालेंगे ये अच्छे से साफ़ किया हुआ जीरा। गैस को मैंने मीडियम रखा है। जीरे को साफ़ करना बहुत इम्पॉर्टेंट है। इसमें छोटे-छोटे कंकर होते हैं और बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसको निकाल के हमें साफ़ करना पड़ता है। तो मैंने बहुत ही अच्छे से इसमें जो भी छोटे-छोटे कंकर थे उसको निकाल दिया है और अच्छे से मीडियम गैस पे हम इसको भून लेंगे। आप चाहो तो तवे पे भून सकते हो या फिर एक पैन में भी भून सकते हो। तो मैंने यहाँ पे कढ़ाई में भून लिया है इसको। तो आप देख सकते हो ये अच्छे से ही भून चुका है। इसका हल्का सा कलर जो है ये चेंज होता है और इसमें से खुशबू बहुत ही अच्छी आती है। तो आप पहचान सकते हो कि ये भून चुका है। तो बहुत ही हल्का सा कलर इसका चेंज हो चुका है और बहुत ही अच्छी सी खुशबू आना स्टार्ट हुआ है। तो अब मैं गैस को बंद करूँगी और जीरे को एक प्लेट में निकाल दूँगी। तो यहाँ पे मैंने जीरे को एक प्लेट में निकाल दिया है। इसको अच्छे से ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे पाँच या दस मिनट के लिए। वैसे तो मैं इसको फ़ैन के नीचे रखूँगी, दो तीन मिनट में ये ठंडा हो जाएगा। तो दो तीन मिनट होने के बाद ये अच्छे से ठंडा हो चुका है और ठंडा होने के बाद ये क्रंची भी होता है, बहुत ही क्रिस्पी हो जाता है। तो चलिए अब हम इसको पीस लेंगे। तो मिक्सी का जार लिया है और उसमें डालेंगे हम जीरा। बस जीरे को साफ़ करना है, उसको हल्का सा भून लेना है और मिक्सी में पीस लेना है। बस इतनी सी इसकी रेसिपी होती है। तो यहाँ पे मैंने मिक्सी में डाल दिया है, अच्छे से इसको पीस लेंगे। तो चलिए पीस लेते हैं। और बहुत ही अच्छे से मैंने यहाँ पे आप देख सकते हो पीस लिया है। मैं आपको इसको पास से दिखाती हूँ। इस तरीके से बहुत ही अच्छे से मैंने पीस लिया है। इसको छानने की वगैरह आवश्यकता नहीं होती। इसको मैं ऐसे ही एक एयरटाइट डिब्बे में रख दूंगी। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं एक एयरटाइट डिब्बे में।
और इस कांच की भरनी में मैं मैंने निकाल दिया है। ढक्कन लगा के हम इसको एक महीने तक आराम से मैं इसको यूज़ कर सकती हूँ। बहुत ही आसान सी और पैसे बचाने वाली ये रेसिपी है।
रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ।